तू मोहब्बत तू ही aadat, मुझ पे तुम इनायत हो। मेरी चाहत तेरी राहत, मुझ पे तुम इनायत हो। अपने रंग में मुझको रंग लो, मेरे सारे सपने सच कर दो। तू मोहब्बत तू ही aadat, मुझ पे तुम इनायत हो।
तुम कल भी एक बुज़दिल और कमजोर आदमी थे, तुम हमेशा एक बुज़दिल और कमजोर आदमी रहोगे। निकलो यहाँ से, I never even want to see your face again.
अगर तुमने अब भी Azar को सना से मिलने से ना रोका तो मेरी बात याद रखना, तुम Azar को खो दोगी।
देखो गाजी, अब इस दफा देर मत करना, तुम जल्दी से अपने सर पे सेहरा सजा लो।
मैं उसके लिए मर चुका हूं और आप क्यों आ जाते हैं घड़े मर्दे उखाड़ने के लिए? किसी के जख्म खुरचने में और उसमें नमक छिड़कने में आपको मजा आता है?
मैं तुमसे ही यहां मिलने आया हूं।
क्यों?
तुम्हें ये फूल देना है।
और जब से मैंने फरहान से शादी की है उसे बहुत करीब से देखा है, तब मुझे पता चला कि Minal तो उसके दिल से निकली ही नहीं थी।
क्यों आया था फरहान यहाँ पे?
मैंने बुलाया, फोन किया था और कहा था कि फरहान प्लीज यहाँ आ जाए और आकर मुझे thanks करें कि मैंने Azar को आपके साथ काम करने की इजाजत दे दी।
Azar ने उससे कभी भी मोहब्बत नहीं की, वो उसका वक्ती क्रश था। आधा भूत तो उसका उतर चुका है और आधा मैं उतारूंगी।
एक बात कान खोल के सुन लो, सना को इस घर में आने से कोई नहीं रोक सकता, ना मैं, ना बाबा, और ना तुम।
फिर सारी पाबंदियां सिर्फ मेरे लिए क्यों हैं?
मुझे भी कोई नहीं रोक सकता, मैं जिससे चाहूं बात करूं या फिर मिलूं।
मैं रोक सकता हूं। फरहान आइंदा इस घर में कभी नहीं आएगा और तुम उससे कभी बात भी नहीं करोगी। हम तो सोच भी नहीं सकता था कि तुम,
बोले, रुक क्यों गए Azar? बोले, मुझ पर इल्जाम लगाने से पहले अपने आप को खुद देखें। आखिर हमारी शादी होने के बाद भी सना का हर वक्त आपके साथ रहना क्या मायने रखता है? वो आपके लिए मुझसे ज्यादा अहम क्यों है?
क्योंकि वो मुझे तुमसे कहीं ज्यादा अंडरस्टैंड करती है, मेरी खुशी का पास रखती है वो। इतना कुछ उसने किया मेरी खातिर, इतना जितना तुम सोच भी नहीं सकती।
100 दफा सुन चुकी हूँ ये सारा कसीदा। किसे बेवकूफ बना रहे हैं इतने अरसे से आप? प्लीज सना के लिए कोई नई बात करें, क्योंकि ये सुन सुनकर तो मुझे याद हो चुका है कि कितने एहसानात हैं उसकी आपकी जिंदगी पर जिनके नीचे आप खुशी से दबे हुए। लेकिन घुटन तो मुझे महसूस हो रही है ना, दम घुट रहा है मेरा।
तो मत करो बर्दाश्त। कौन मजबूर कर रहा है तुम्हें? तुम्हारा जो दिल में आता है तुम करो, लेकिन फरहान के मामले में मुझे जरा सा भी शक नहीं होना चाहिए मनाल। मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा पेश आऊंगा, यह भी नहीं देखूंगा कि तुम सही थी या गलत।
पहले आप खुद को संभालें, क्योंकि एहतियात की आपको जरूरत है। सना से कहें कि आपके साथ जाते हुए कम से कम अपने शौहर को तो बता दिया करें, छुप छुपा के।
बस एक लफ्ज और नहीं। सना और मेरे बीच में ऐसा कुछ नहीं है जिसे हमें छुपाने की जरूरत पड़े। तुम्हारी मर्जी, तुम जो चाहे समझो, लेकिन मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा कि तुम सना पर कीचड़ उछालो।
बाजी, रात को खाने में क्या बनाऊं?
नहीं, कुछ भी बना लेना। मैं तो शायद बाहर ही खाना खाऊं या घर पे आके कुछ ऑर्डर कर दूंगी।
ठीक है।
सुनो,
जी बाजी।
वो गाजी साहब की चाबी कहाँ फेंकी थी तुमने?
बाजी वो चाबी मैंने फेंकी नहीं थी, अपने पास संभाल के रख ली थी, लेकिन वो गाड़ी लेने आए नहीं।
क्या मतलब, गाड़ी तब से बाहर ही खड़ी है?
जी बाजी, गाड़ी बाहर खड़ी है और चौकीदार भी पूछने आए थे। मैंने उससे कह दिया ये हमारे जानने वालों की गाड़ी है।
जाओ ला दो मुझे चाबी।
जी मैं लेकर आती हूँ।
अगर पूरी रात यूं नीचे गुजारनी थी तो मुझे बताया क्यों नहीं? मैं जागती तो ना रहती।
तुम्हें किसने कहा था जागते रहने को? सना के बारे में कोई बात कहना बाकी रह गई थी क्या?
मैं तो यही चाहती हूँ कि हमारी जिंदगी में सना के बारे में कुछ बाकी ना रहे, सब कुछ खत्म हो जाए।
तुम क्या चाहती हो मैं तुम्हारी मर्जी के मुताबिक चलूं? जो तुम्हें नहीं पसंद मैं उससे बिल्कुल ना मिलूं। किसके साथ मुझे काम करना चाहिए किसके साथ नहीं, ये मेरी नहीं तुम्हारी मर्जी होगी। अब मुझे तुम्हारी अब कोई फालतू बात नहीं सुननी।
साफ साफ क्यों नहीं कहते? अब मैं आपको कोने में पड़ी कोई चीज की तरह नजर आती हूँ।
मुझे तुम्हारे साथ अब कोई बहस नहीं करनी, खत्म करो टॉपिक ये।
मैं तो खुद यही चाहती हूँ कि ये टॉपिक अब बस खत्म हो जाए।
देखो, मैंने तुम्हें बता दिया कि मैं क्या चाहता हूं, अभी तुम पे डिपेंड करता है कि तुम क्या चाहती हो। आया तुम इस घर में रहना चाहती हो या नहीं?
गाजी, गाजी, सुबह से तुमसे कहा है कि मार्केट जाना है, तुम अब तक यहीं खड़े हो। और ये क्या, सारी अलमारी क्यों खाली कर दी तुमने? तौबा है गाजी, जरा ध्यान से तो निकालो, सबकी इस्त्री खराब हो रही है। और जब पहनने का वक्त आएगा तो कहोगे कि प्रेस सही नहीं है।
वो बात तो खैर अपनी जगह, जब तक रूमी थी मेरे कपड़े बहुत ही अच्छे कंडीशन में थे, एकदम सेट। उसके जाने के बाद समझ में नहीं आ रहा, मैच करना दुश्वार हो गया, मैं तो बेजार आ गया।
शादी कर लेते तो ये सारे मसले खत्म हो जाते। बीवी बहुत ध्यान रखती है, सुकून से गुजर रही होती जिंदगी।
जिंदगी अब भी आराम और सुकून से ही कटती, यहाँ मसला सिर्फ कपड़ों का।
वो अपनी तसल्ली के लिए जो चाहो कहो, लेकिन जो कमी है सो है। बस खुदा करे कि नैयर आपा ना हो। जब वो तुम्हें कोई चुपती हुई बात कहती है ना तो मेरा दिल बहुत दुखता है। अच्छा अब जाके देखो तो।
अच्छा जा रहा हूँ।
हेलो, वो तुम्हारी गाड़ी की चाबी वहीं छोड़ा है, फिर लेने भी नहीं आए।
हिम्मत ही नहीं हुई।
बहुत ज्यादा नाराज हो,
नहीं नहीं तो।
अंदर नहीं लेके चलोगे?
हाँ, किसके साथ आई हो?
ड्राइवर के साथ आई हूँ।
आ जाओ।
खुदा का शुक्र है जो फर्ज थे वो पूरे हुए। रूमी और मिनाल खैरियत से अपने घर की हो गई।
जी मुझे बताया था गाजी ने। बस वक्त कैसे गुजरता है पता ही नहीं चलता। कल की बच्चियां अपने घर की हो गई माशाअल्लाह।
ठीक कह रही हो तुम। मैं चाय लेकर आती हूँ।
आप बैठी रहो, मैं लेके आता हूँ। क्या पियोगी, चाय या कॉफी?
कॉफी।
गाजी ने बताया था तुम्हारे बारे में, बहुत दुख हुआ सुनकर। इतनी सादा और इतनी मोहब्बत करने वाली लड़की के साथ ऐसा जुल्म, खुदा कभी माफ नहीं करेगा उन लोगों को। बस अब तो सब्र करिए, अल्लाह इंसाफ करने वाला है, दुखी मत। यकीनन इसमें बेहतरी होगी कि रास्ता अलग हो गया।
जी, अब तो मुझे भी ऐसे ही लगता।
अपने पाँव पर खड़ी हो माशाअल्लाह, किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं। लेकिन यूं तन्हा रहना भी दानिशमंदी नहीं है। अपने बारे में सोचना चाहिए नीलम।
जी।
3-1 घंटे लग जाएंगे मुझे, लेकिन कोशिश करूंगा कि जल्दी वापस आ जाऊं, ठीक है?
बाबा, मुझे आपसे एक बात करनी थी।
हाँ बोलो।
मिनाल बाजी ने नाश्ता नहीं किया था, अभी चाय लेकर उनके कमरे में गया तब भी उन्होंने मना कर दिया।
दिल नहीं कर रहा होगा उसका, इसमें परेशानी की क्या बात?
बाबा, परेशानी की बात है, आजर भाई और मिनाल बाजी के बीच जरूर कोई बड़ी गड़बड़ हुई है। आप बात क्यों नहीं करते आजर भाई से?
कामी, तुम्हें इससे क्या? तुम क्यों टो में लगे रहते हो? तुम्हें और कोई काम नहीं क्या?
बाबा, आप ही तो कहते हैं कि मैं इस घर के फर्द की तरह हूँ।
अरे बाबा, हो इस घर के फर्द की तरह, किसने मना किया है? लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि तुम हर चीज में टांग अड़ाओ और हर मामले में बोलो। और वैसे भी मियाँ बीवी के मामले में किसी को बोलने का कोई हक नहीं होना चाहिए। और अगर इनके बीच में कोई बात है भी तो खुद ही हल निकाल लेंगे, समझे?
बाबा, मिनाल बाजी बहुत सीधी हैं और ये मामला बहुत ही टेढ़ा, कैसे हल निकलेगा खुद ही खुद?
कामी, मेरा सर मत खाओ। अच्छा, तुम्हें और कोई काम नहीं? चलो, और अपने काम से काम रखा करो।
सनम, मैं मनाल की तरफ से तुमसे खुद माफी मांगता हूँ। देखो, मुझे नहीं पता कि उसने फरहान से क्या कहा और फरहान ने क्या समझा। मैं बात करूंगा उससे,
नफरत करती है वो मुझसे, उसका बस चले ना तो मुझे बर्बाद ही कर दे वो। फरहान से इस तरह की बात करने का यही मतलब है कि वो मेरा घर तबाह करना चाहती है।
मैं बात करूंगा उससे, आज ही पूछूंगा।
आज़र, तुम अभी भी उससे पूछोगे? यानी तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है? तुम अब भी उस मिनाल को इल्जाम देने से डर रहे हो, जबकि वो तुम पर भरोसा भी नहीं करती।
तुम उससे कहो कि वो मुझसे माफी मांगे, वो भी फरहान के सामने। अगर तुम्हें मेरी जरा सी भी फिक्र है ना तो उससे कहो ऐसा करने को।
सना, हम आज रात को सना की तरफ जा रहे हैं और तुम फरहान के सामने ये एडमिट करोगी कि ये सारी मिसअंडरस्टैंडिंग थी और सना से माफी मांगोगी। इसके अलावा कोई चारा नहीं।
तू मोहब्बत तू ही aadat, तू मोहब्बत तू ही aadat.
जी जी सब खैरियत है। जी हाँ, Azar भी ठीक है। आप सुनाए अम्मी, क्या हो रहा है घर पर? मामू कैसे हैं?
जानती हो हमारे घर कौन आया है? नीलम। मैंने तुम्हें बताया था ना कि गाजी को मिली है।
जी बताया था।
दोनों एक साथ इतने अच्छे लग रहे हैं कि बस दुआ करो कि बस कुछ अच्छा हो जाए।
दुआ से क्या होना है अम्मी, और वो भी मेरी दुआ। मेरी दुआ लगनी होती तो क्या ही बात थी।
मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मैं तो चाहती हूँ कि बस गाजी की जिंदगी में खुशियां ही खुशियां हों।
आप क्यों इतना खुश हो रही हैं? तो आप भी ना एकदम से उम्मीद बांध देती हैं। प्लीज इतना इमोशनल होने की जरूरत नहीं है।
कैसे इमोशनल ना हूँ, जिसने अपनी पूरी जिंदगी मेरे लिए वक्फ कर दी हो और मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सकी। बस अब उसके लिए तो एक ही खुशी की उम्मीद है कि उसके सर पे सेहरा सजा देख लूं।
तो आपके ख्याल से जिसकी शादी होती है उसे खुशी का कोई खजाना मिल जाता है? जरूरी तो नहीं है।
क्या हुआ बेटा, तुम ठीक तो हो?
जी ठीक हूँ, मुझे क्या होना,
लेकिन मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम परेशान हो?
कोई परेशानी नहीं है। और आपके ख्याल से तो शादी के बाद सब ठीक हो जाता है ना? सब ठीक ही है,
अच्छा मुझे बताओ, Azar ने कुछ कहा है तुम्हें?
ऐसा कुछ नहीं है। आप प्लीज नीलम आंटी को अटेंड करें, मैं आपसे बाद में बात करती हूँ। अल्लाह हाफिज।
खुदा हाफिज।
I am really sorry, मैं वाकई बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे पता है मेरा रिएक्शन बहुत स्ट्रांग था उस दिन,
बार बार इस बात को क्यों दोहराती है? मैंने कहा ना, कोई बात नहीं।
फिर भी मुझे आस थी कि शायद तुम आओ ये जानने के लिए कि मेरे इतने स्ट्रांग रिएक्शन की वजह क्या है।
मैं ये हरगिज़ नहीं चाहूंगा कि तुम्हारी किसी भी परेशानी की वजह मैं बनूं।
उसकी जिम्मेदार भी मैं खुद ही हूँ। मैं असल में डर गई थी अपने आप से, अपनी किस्मत से। बहुत बुरी तरह टूट के बिखर गई थी। बड़ी मुश्किल से अपनी शख्सियत की किरचियों को जोड़ा था जीने के लिए। तुम समझ रहे हो ना मैं क्या कह रही हूँ?
मैं तो सिर्फ तुम्हारी केयर करना चाहता था और बस।
तुम्हारी इसी केयर और इतनी अटेंशन से ही तो मैं डर गई थी। इसके बगैर रहना सीख लिया था ना, पर फिर से नए ख्वाब, नई उम्मीद।
मेरा केयर करने का मतलब ये तो नहीं था।
मुझे पता है तुम्हारा कोई मतलब नहीं था, और बस यही अपने आप को समझाने में जरा दिक्कत हो रही थी कि तुम्हारा ये मतलब नहीं था। मैं भी पता नहीं क्या बातें ले बैठी। कॉफी अच्छी है।
कितना और गिरोगी मनाल? सना से तुम्हारी नफरत इतनी बढ़ चुकी है कि तुम्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा।
मैंने कुछ नहीं किया है Azar, सना झूठ बोल रही है।
सना जो कह रही है बिल्कुल सच कह रही है, क्योंकि वो बातें तुम मुझसे खुद भी कर चुकी हो। तुम्हारी सना से नफरत छुपी नहीं हुई। हम आज रात को सना की तरफ जा रहे हैं और तुम फरहान के सामने ये एडमिट करोगी कि ये सारी मिसअंडरस्टैंडिंग थी और सना से माफी मांगोगी। इसके अलावा कोई चारा नहीं।
ना मैं वहां जाऊंगी और ना ही मैं किसी से माफी मांगूंगी।
माफी तो तुम्हें मांगनी होगी मनाल, हर सूरत पर।
मिनाल बाजी, आप कहाँ जा रही हैं? मगर किसके साथ? दूसरी गाड़ी तो बाबा साथ ले गए, आप कैसे जाएंगे?
मैंने टैक्सी मंगाई है, बल्कि आ चुकी है। तुम ये बैग्स उठाओ, गाड़ी में रख दो।
मिनाल बाजी, क्या हुआ? सब खैरियत तो है ना?
सब ठीक है।
लेकिन आप जा कहाँ रही हैं ये तो बता दी जाए।
ये तुम्हारा मसला नहीं है,
अगर आज़र भाई मुझसे पूछेंगे कि आप कहाँ गई हैं तो मैं उनसे क्या कहूँ?
तुमसे कोई कुछ नहीं पूछेगा।
आपने रात से कुछ भी नहीं खाया और सुबह मैंने नाश्ते पर बाबा को भी बताया था, मगर उन्होंने कहा कि आपको आराम करने दिया जाए। आप थोड़ी देर रुके, मैं आपके लिए फटाफट कुछ बना के लाता हूँ।
मैं जो तुमसे कह रही हूँ वो करो। सूटकेस उठाओ, गाड़ी में रखो।
गाजी,
I am really sorry, बहुत शर्मिंदा हूँ।
बार बार माफी मांगकर अब मुझे शर्मिंदा कर रही है।
पता नहीं क्या हुआ मुझे उस दिन, मैं इतनी हार्श तो कभी भी नहीं थी।
चलो हो जाता है कभी कभी।
चलो तुम चल रहे हो ना मेरे साथ?
कहाँ?
गाड़ी नहीं लेनी?
कल आ जाऊंगा लेने को।
ठीक है, मगर बाहर से मत चले जाना, आके मेरे साथ कॉफी जरूर पीना।
श्योर।
कल मिलते हैं फिर, मैं इंतजार करूंगी।
तुम क्या चाहती हो मैं तुम्हारी मर्जी के मुताबिक चलूं? जो तुम्हें नहीं पसंद मैं उससे बिल्कुल ना मिलूं। किसके साथ मुझे काम करना चाहिए किसके साथ नहीं, ये मेरी नहीं तुम्हारी मर्जी होगी। अब मुझे तुम्हारी अब कोई फालतू बात नहीं सुननी।
साफ साफ क्यों नहीं कहते? अब मैं आपको कोने में पड़ी कोई चीज की तरह नजर आती हूँ।
मुझे तुम्हारे साथ अब कोई बहस नहीं करनी। खत्म करो टॉपिक ये।
मैं तो खुद यही चाहती हूँ कि ये टॉपिक अब बस खत्म हो जाए।
देखो, मैंने तुम्हें बता दिया कि मैं क्या चाहता हूं। अभी तुम पे डिपेंड करता है कि तुम क्या चाहती हो। आया तुम इस घर में रहना चाहती हो या नहीं। हम आज रात को सना की तरफ जा रहे हैं और तुम फरहान के सामने ये एडमिट करोगी कि ये सारी मिसअंडरस्टैंडिंग थी और सना से माफी मांगोगी। इसके अलावा कोई चारा नहीं।
सुनी थी ये दुनिया बड़ी सुनी थी, तुमसे मिलने।
कब से पूछ रही थी तुमसे, क्या तुम्हारी नीलम से कोई लड़ाई हुई है? टाले जा रहे थे। अच्छा बताओ, किस बात पे लड़ाई हुई थी?
कोई लड़ाई नहीं थी,
बचपन से तुम ऐसे ही, ना दिल के भेद कभी खोलते हो ना खुल कर कोई बात करते। अच्छा मेरे साथ तो ऐसा नहीं करो। बताओ क्या बात?
कोई ऐसी बात है ही नहीं तो क्या बताऊं।
रग रग से वाकिफ हूँ तुम्हारी, बहुत अच्छी तरह समझती हूँ तुम्हें।
आपके अंदाजे कभी कभी मेरे बारे में गलत होते हैं।
अच्छा जाओ, जरा आईने में अपनी शक्ल देखो, आंखों से खुशी फूटी पड़ रही है और तुम्हारा ये रूप देखने के लिए कब से तरस रही, जिसकी वजह से भी तुम्हारे चेहरे पर रौनक और आंखों में खुशी है ना, अब उसे जाने मत दे, रोक लेना।
जो अल्लाह को मंजूर, बंदा क्या कर सकता है।
देखो अल्लाह भी उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए हाथ पांव हिलाना पड़ते हैं।
कभी कभी मसलहत के खातिर हथियार फेंकने भी पड़ते हैं।
हाजी, हर बार वक्त तुमसे कुर्बानी नहीं मांगेगा, किस्मत हमेशा एक जैसी नहीं होती।
लगता है कुछ भूल गई है।
जाओ, खुशकिस्मती बार बार दरवाजे पे दस्तक नहीं देती। जाओ।
अरे लाल, तुम आजर का
मैं अकेले आई हूँ मामू।
तुम कैसे आई?
क्या?
लाल, सब ठीक तो है ना?
जी।
तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? तुम मुझे ऐसी क्यों लग रही हो? सब खैरियत है ना बेटा?
ठीक हूँ मामू।
चलो आ जाओ, चलो आ जाओ, अंदर आ जाओ। नाल, नाल,
मैं किसी से माफी नहीं मांगूंगी। आप मुझे बताएं, जब मैंने कुछ किया नहीं तो मैं क्यों माफी मांगू? नहीं मांगूंगी मैं किसी से माफी। नहीं।
तू मोहब्बत तू ही aadat, तू मोहब्बत तू ही aadat.
आसिम क्या हुआ इसे?
कुछ नहीं, बस बीपी लो है। इसने शायद कोई स्ट्रेस लिया है, वीकनेस काफी हो गई है। जूस वगैरह पिलाएं, बेहतर हो जाएगी। मैंने नींद की गोलियां लिख दी हैं, एक गोली दे दीजिएगा, नींद लेगी तो बेहतर फील करेगी।
ठीक है,
वैसे परेशानी की कोई बात नहीं है, बस कोशिश कीजिए कि वो पुरसुकून रहे। मैं नीचे चलता हूँ।
मैं आ रहा हूँ।
खुदा जाने क्या बीती है मेरी बच्ची पर जब वो इस हालत में घर आई। कोई बात तो है गाजी। और देखो किसी ने पलट कर खबर भी नहीं दी। अहमद भाई, आजर, किसी ने फोन तक नहीं किया कि वो खैरियत से घर पहुंची भी कि नहीं पहुंची। बहुत ही लापरवाह लोग हैं।
बाजी प्लीज, आप यूं ही अंदाजे ना लगाएं। मिनाल की तबीयत संभलेगी बता देगी। हो सकता है वो वैसे आ गई हो, आराम करने के लिए आ गई हो, उसकी तबीयत ठीक ना हो।
मेरा दिल नहीं मानता, वो कभी इस तरह बीमार हुई नहीं कि उसकी ये हालत हो जाए। तुमने उसका चेहरा देखा है? कितनी अफसुर्दगी और मायूसी है उसके चेहरे पर।
अम्मी
बेटा क्या हुआ?
किधर चली गई थी आप?
मैं कहीं नहीं, तुम्हारे पास थी, यहीं पे थी।
मुझे मत छोड़ के जाएगा, मुझे डर लग रहा है।
कहीं नहीं जाऊंगी मैं, यहीं थी तुम्हारे पास।
मैं वहां नहीं जाऊंगी, मैं किसी से माफी नहीं मांगूंगी, मैं किसी से माफी नहीं मांगूंगी। आप मुझे बताएं, जब मैंने कुछ किया नहीं तो मैं क्यों माफी मांगू? नहीं मांगूंगी मैं किसी से माफी।
नहीं
आप प्रॉमिस करें, आप मुझे उधर तो नहीं भेजेंगी ना?
नहीं।
कभी नहीं भेजेंगी ना?
चलो अच्छा हुआ मिनाल चली गई। बहुत दिनों से जाना जाना कर रही थी, लेकिन बेचारी को फुर्सत ही नहीं मिल रही थी। और आजर साहब को तो फुर्सत ही नहीं कि मिनाल को कहीं लेकर जाएं। हद होती है लापरवाही की।
बाबा कोई बड़ी गड़बड़ है, मिनाल बाजी की तबीयत ठीक नहीं थी और वो गई भी है नाराज होकर।
तो तुम्हें मिनाल को जाना ही नहीं देना चाहिए था।
उन्हें जाना ही था बाबा, उन्होंने कभी मुझसे इतनी सख्ती से पहले बात नहीं की, अलग ही लग रही थी। लीजिए आजर भाई आ गए।
क्या पता मिनाल को साथ लेकर आया हूं, लेकिन उसके सामने कोई बात ना करना।
ठीक है बाबा।
जाओ।
अस्सलाम वालेकुम बाबा।
वालेकुम अस्सलाम। आओ आजर बेटा, आज कुछ जल्दी आ गए तुम,
जी बस वैसे।
खैरियत तो है ना?
जी सब खैरियत। मैं अपने रूम में जा रहा हूँ।
हेलो।
आज़र, तुम कब तक आओगे? मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। कहीं तुमने अपना प्रोग्राम तो नहीं बदल लिया ना?
नहीं नहीं, ऐसे कुछ नहीं है। आ रहे हैं मैं और मनाल तुम्हारी तरफ थोड़ी देर में।
Thank you.
पता नहीं क्या होता जा रहा है मनाल को, एक के बाद एक गलती हम दोनों के बीच में फासला बढ़ाई जा रही है।
मैं तो तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ आज़र। मिनाल की वजह से मैंने तुम्हारे घर आना भी कम कर दिया, पर पता नहीं मिनाल क्या चाहती है। उसे ना ही तुम्हारी कोई कदर है और ना ही अपनी खुशकिस्मती की।
आ रहा हूं।
क्या हुआ? क्या बात?
वो मिनाल और आज़र आ रहे हैं।
मनाल घर आ रही है?
तुम्हें ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, माफी मांगने आ रही है मुझसे, उसने जो तुम्हें कहा उस पर।
अच्छा, वो छोटी सी बात, मैं तो कब का उस बात को भूल चुका हूं। इनफैक्ट मैं तुम्हें बताना चाहता था कि मनाल क्या सोचती है, अदरवाइज मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरी तो ये ख्वाहिश है कि तुम और आज़र साथ मिलके काम करो। ऑफिस को तुम दोनों की जरूरत है और मेरे लिए इस वक्त अपने बिजनेस से ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज कुछ भी नहीं है। तुम्हें चाहिए था कि तुम मनाल की बात को इग्नोर कर।
अगर इस वक्त इग्नोर करूंगी तो बातें और ज्यादा बढ़ जाएंगी फरहान। और ये जो मिनाल टाइप की लड़कियां होती है ना, इन्हें इशू क्रिएट करने का बहुत शौक होता है।
ठीक है, एज you wish. मुझे तो बेचारी पे रहम आ रहा है।
बेचारी।
मनाल,
मनाल तो घर पे नहीं है, वो अपनी अम्मी की तरफ गई हुई है। क्या तुम्हें नहीं पता?
नहीं, उसने तो मुझसे ऐसा कुछ भी नहीं कहा।
कमाल है, तुम्हें अपनी बीवी के बारे में नहीं मालूम?
अगर वो जा रही थी तो उसे बता के जाना चाहिए था मुझे, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने तो जरूरी भी नहीं समझा मुझे बताना।
क्या तुम मुझे बताओगे कि वो क्यों गई है, या मैं उसे फोन करके पूछूं कि घर छोड़ने की वजह क्या है?
बाबा आप उसे फोन नहीं करेंगे, उसे हमारी कोई फिक्र नहीं है। जिंदगी अजाब बना के रख दी उसने मेरी।
खामोश रहो, मैं मिनाल के खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं सुनना चाहता। शर्म आनी चाहिए तुम्हें इस तरह की बात करते हुए। वो इस घर की इज्जत है।
इस घर की इज्जत की उसे हमसे ज्यादा परवाह होनी चाहिए थी बाबा, लेकिन उसे सिर्फ अपनी फिक्र है।
हैरत है आज़र, इतने दिनों में तुम उसे जरा भी नहीं पहचान सके। इस मोहब्बत का दावा था तुम्हें।
जो भी है बाबा, बाबा आप उसे कांटेक्ट नहीं करेंगे। मैं जानता हूं क्यों गई है।
मुझे किसी चीज से कोई सरोकार नहीं। मैं मिनाल को इस घर में देखना चाहता हूं और तुम जा रहे हो उसे लेने।
नहीं बाबा, मैं नहीं जाऊंगा।
इतने घंटे हो गए ऐसे यहाँ आए, किसी ने पलट के खबर तक नहीं ली। आना तो बहुत दूर की बात, किसी ने फोन तक नहीं किया। नहीं आखिर ऐसा हुआ क्या है कि जो कहे जा रही है कि मैं माफी नहीं मांगूंगी?
आयशा बाजी, मैं खुद ही फोन करके पूछ लेता हूँ।
नहीं, तुम नहीं करोगे फोन। जब उनको कोई एहसास नहीं है तो हम क्यों करें उनकी परवाह?
हो सकता है आज़र ऑफिस में हो, उसे पता ही ना हो।
तो अहमद भाई तो घर में होते हैं, उनके सामने से तो टैक्सी करके आई हो, उनको भी इतना एहसास नहीं है कि वो खुद छोड़ जाते घर।
अब क्या कहा जा सकता, सारी सूरत हाल मिनाल ही बता सकती है।
अब उठे तो पूछें।
डॉक्टर ने मना किया कि जब तक मुकम्मल तौर पे पुरसकून ना हो जाए तब तक हम नहीं पूछ सकते। खुद बताने के काबिल हो जाए पूछ लेंगे। हो सकता है कि वो खुद ही शेयर करे। ये लीजिए अहमद भाई का फोन।
शुक्र है किसी को याद तो आई मनाल की। सुनो क्या कह रहे हैं।
अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई। जी अहमद भाई,
ये क्या कह रहे हो गाजी? तुमने मुझे फोन करके बताया क्यों नहीं? अब कैसी तबीयत है उसकी?
गाजी, मैं क्या बताऊं, आज सारा दिन मैं घर से बाहर था और आज़र भी मसरूफ था चूंकि बहुत ज्यादा, इसलिए वहां नहीं आ सका। खैर मैं आता हूं। हाँ, आज़र भी आ रहे हैं, हम दोनों। तुम फिक्र न करो, हम पहुंच रहे हैं। खुदा हाफिज। बीमार है वो, गाजी सख्त परेशान था और मैं शर्म के मारे मरा जा रहा हूं। क्या सोचते होंगे उसके घर वाले और खुद मिनाल भी कि ये ख्याल रखा हमने उसका। कामी, गाड़ी निकालो।
आप नहीं जाएंगे उसकी तरफ बाबा।
तू मोहब्बत तू ही aadat.